हाय फ्रेंड्स, मैं Ashu Bhardwaj, आपका अपना visa एडवाइज़र। जैसे कि आप सभी को पता है, हमारी तरफ से जो भी इन्फॉर्मेशन आती है वो आपके लिए आती है और किसी मुद्दे को लेके आती है। ऐसा नहीं है कि यूट्यूब के सब्सक्राइबर या व्यूज़ बढ़ाने के लिए ये वीडियो अपडेट की जाती है या कोई अपने प्रॉफिट के लिए, ये जस्ट एक सोशल वर्किंग है। तो सबसे पहले सभी को दुआ सलाम, राम सलाम, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। और सबसे माफ़ी चाहता हूँ कि काफ़ी टाइम से मैं वीडियो नहीं अपडेट कर पाया। काफ़ी लोगों की डिमांड थी सर वीडियो नहीं आ रही है, काफ़ी लोगों की शिकायतें सर यूट्यूब पे रिप्लाई नहीं है, कॉल्स नहीं उठाते हो, व्हाट्सएप पे रिप्लाई नहीं करते हो। तो सबसे बड़ा रीज़न था मेरा work, due to my work, क्योंकि मेरा अकाउंट्स का काम है। तो आप समझ सकते हो कि अकाउंट का जो अभी मार्च मंथ चल रहा है और अप्रैल अभी ऑडिट के टाइम शुरू हो चुके हैं, जीएसटी के चल रहे हैं, तो आप समझ सकते हो। बाकी <clears throat> सबको एक मोस्ट इम्पोर्टेंट मैं बात ज़रूर बताना चाहता हूँ, जो लोग मुझे बार बार पूछते हैं कि देखो, ना मैं एजेंट हूँ, ना मैं इमिग्रेशन लॉयर हूँ, ना मेरे पास किसी तरह का मैं फाइलिंग करता हूँ, बिकॉज़ ये काम मैं नहीं करता हूँ। मैं जस्ट एक एडवाइज़र हूँ। मेरे से आप एडवाइस ले सकते हो, मैं आपको एडवाइस दे सकता हूँ जो कि आपको अच्छी लगे तो अमल कीजिए, नहीं लगे तो प्लीज़ इग्नोर कीजिए, लेकिन एडवाइस देता हूँ। इसके अलावा मैं कुछ नहीं करता हूँ। तो इसके अलावा मुझसे कोई चीज़ की होप ना रखें कि मैं किसी तरह की कोई आपकी फाइलिंग करके दूंगा या किसी तरह का कोई एजेंट का काम करता हूँ या किसी तरह का कोई इमिग्रेशन लॉयरिंग का काम करता हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं है। मैं जो इन्फॉर्मेशन लेके आता हूँ, मुझे काफ़ी लोग पूछते हैं कि सर आपके पास ये ग्राउंड नॉलेज कहाँ से है, आप हर चीज़ को कैसे पकड़ते हो, इतना नॉलेज कहाँ से है, जिनसे मेरी बात होती है एज़ पर टॉकिंग जो भी टेलीफोनिक होती है, तो मैं आप लोगों के बीच में ही सीख के निकलता हूँ, आप लोगों से ही सीख के निकल रहा हूँ। मैं यूएस ग्लोबल न्यूज़, सीआईसी की वेबसाइटें, जो नए लॉज हैं उनको रीड करता रहता हूँ, कैसे क्या, मतलब एक फोकस बनाया हुआ है कि मैंने किसी चीज़ को अचीव करना है तो उसका एक फोकस होता है, अर्जुन के तीर की तरह कि निशाना लगाना आँख पे तो आँख के आँख को ही फोकस बनाओ, आजू बाजू मत देखो। तो वो हिसाब मेरा है कि मैं जब वीडियो डालता हूँ तो मैं उस मुद्दे को लेके पहले उसको रीड करता हूँ, काफ़ी टाइम दस बारह पंद्रह दिन लगा के उसको रीड करूँगा, पता करूँगा, फिर जाके मेरी वीडियो आती है। अदरवाइज़ मैं वीडियो नहीं अपडेट करता हूँ। शायद आपने देखा होगा, हालांकि मेरी वीडियो को लाइक भी लोग करते हैं, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि इस चैनल का उद्देश्य किसी से ना कोई प्रॉफिट लेना है, ना किसी को लॉस देना है। ये चैनल फ्री ऑफ कॉस्ट में एडवाइस करता है। डॉक्यूमेंट असेसमेंट फ़ीस मैं ज़रूर लेता हूँ, उसमें वो डॉक्यूमेंट आते हैं जो इंडियन है, आप वो visa के लिए नहीं, आप पर्सनली भी उन डॉक्यूमेंट को बना के रखोगे डॉक्यूमेंट को, तो आपको कल को लोन लेने में या कोई कहीं लगाने में आपको ईजी रहेगा, जिसमें आपके प्रॉपर्टीज़ वैल्यूएशन, आपके प्रॉपर्टी ट्रांसलेशन, आपके बैंक बैंक बैलेंस सर्टिफिकेट, कोई एफडीज़, कोई इनकम टैक्स रिटर्न है, कोई बिजनेस के पेपर, कोई जीएसटी नंबर, जीएसटी रिटर्न है, कोई बाकी अदर जो भी होते हैं डॉक्यूमेंट, कोई बोनाफाइड स्कूल का कैसे बनता है, कोई गिफ्ट डीड कैसे बनती है, एनओसी लेटर कैसे बनते हैं कंपनीज़ के, सैलरी स्लिप्स कैसे बनती है, अपॉइंटमेंट लेटर कैसे बनेंगे, तो ये सारी चीज़ें जो है ये असिस्ट करता हूँ। इसके मैं चार्ज जरूर लेता हूँ बिकॉज ये मेरे काम के अकॉर्डिंग है। अकाउंट मैनेजर हूँ मैं, बीकॉम पास हूँ, तो ये मेरा काम है। बाकी कोई भी इमिग्रेशन का मैं कोई काम नहीं करता हूँ, कोई इमिग्रेशन फ़ीस नहीं लेता हूँ, किसी भी तरह का कोई काम नहीं करता हूँ। ये स्पेशली मैं आपको बोल रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोग मुझसे उम्मीद लगा के बैठते हैं कि सर शायद हमारी हेल्प कर देंगे, और जब मैं उनको मना करता हूँ तो वो गुस्सा करते हैं, बुरा मान जाते हैं। तो इसके लिए मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ। प्लीज़ मैं एडवाइज़र हूँ, आप मुझसे डॉक्यूमेंट जो हैं इंडियन डॉक्यूमेंट जो मैंने आपको बताए हैं इनके ऊपर काम करवा सकते हैं। इसका जो एज़ पर जो आम नॉर्मल फ़ीस लोग लोग लेते हैं मैं भी लेता हूँ। तो आगे की वीडियो में आज आपको बता रहा हूँ कि आज जो मैं biometric के ऊपर वीडियो लेके आया हूँ या इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ, क्योंकि काफ़ी कमेंट मेरे biometric के ऊपर ही आए हैं। काफ़ी मुझे व्हाट्सअप पे biometric के ऊपर क्वेश्चन पूछे गए हैं, सर आप वीडियो बताइए, वीडियो बताइए कितना टाइम। तो देखिए, मैं सबसे पहले biometric की वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बात बताना चाहूँगा। चौदह साल से नीचे के बच्चे को biometric फ़ीस नहीं भरनी होती है। आज हम जो वीडियो बनाएंगे वो बना रहे हैं biometric appointment कैसे लेते हैं। इसका दूसरा पार्ट मैं शो करूंगा क्योंकि वीडियो लंबी चली जाएगी कि biometric फ़ीस कैसे भरनी है और किन लोगों को भरनी है और किन को लगती है। तो biometric appointment लेने के लिए आपको simply V S F global Canada की वेबसाइट पर जाना है। डैशबोर्ड के ऊपर तीसरे चौथे नंबर पे लिखा होता है अपॉइंटमेंट शेड्यूल, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। अपॉइंटमेंट लेने के लिए आपको वहाँ पे अपनी रजिस्टर्ड मेल, यानी जो आपकी पर्सनल मेल है जिस पे आपको इन्फॉर्मेशन आती रहे, वो रजिस्टर्ड करनी है। रजिस्टर्ड करने के बाद उसको साइन इन करना है, यानी ओपन करना है। अब एक मेंबर, दो मेंबर, तीन मेंबर, चार मेंबर, जो भी मेंबर है आपके, वहाँ पे सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना होगा कि वी एस एफ ग्लोबल आपका ऑफिस नियर बाय कौन है। जैसे जलंधर है, चंडीगढ़ है, दिल्ली है, बॉम्बे है, हैदराबाद है, जो भी ई टी सी है, जहाँ जहाँ पे वी एस एफ ऑफिस है। क्योंकि biometric जो होती है वो वी एस एफ ऑफिस में होती है, ना कि एम्बेसी में। एम्बेसी में किसी भी तरह का कोई biometric नहीं होता है। जो biometric लगती है वो सिर्फ वी एस एफ ग्लोबल ही लेता है, उनको अथॉरिटी दी गई है। तो वहाँ से आपने सिंपली वहाँ पे सिलेक्ट करना है अपना near by area V S F global का ऑफिस। उसके बाद आपको कैलेंडर ओपन हो जाएगा। कैलेंडर में ग्रीन डॉट में डेट्स जो होंगे वो आपके अवेलेबल होंगे। तो आपने डेट सेलेक्ट करना है। डेट सेलेक्ट करके आपको आगे चलना है। आगे चल के आपको जितने मेंबर आपके हैं टॉप के ऊपर आपको ऐड का प्लस निशान लगा होगा, ऐड दिखा होगा, उस पर क्लिक करो। Passport name, number, date of birth, expiry date, सिर्फ ये चार चीज़ें मांगेगा। वहाँ पे आप चार चीज़ें डालिए, जितने मेंबर हैं सबको ऐड कर लीजिए और सक्सेसफुली जनरेट कर दीजिए।
जनरेट करने के बाद आपकी जो रजिस्टर्ड मेल होगी, जितने लोगों की आपने APPOINTMENT ली है उतने ही लोगों के APPOINTMENT लेटर आपकी ईमेल पे पीडीएफ फाइल में आ जाएंगे, जिसको आपने प्रिंट आउट लेना है। प्रिंट आउट लेके उसको आपने फाइलिंग में रखना है। अब दूसरी बात, अगर आप चार मेंबर हैं और उसमें से पाँच साल का बच्चा या दस साल का बच्चा है, APPOINTMENT आपको सबकी लेनी पड़ेगी। बिना APPOINTMENT आपको वीएसएफ ग्लोबल अंदर नहीं एंट्री करने देगा। तीसरी बात कि APPOINTMENT जब आप लेंगे, कैलेंडर सेलेक्ट करेंगे, डेट सेलेक्ट करेंगे APPOINTMENT के लिए, उस टाइम वहाँ पे टाइमिंग भी देगा कि आप कौन से टाइम की APPOINTMENT लेना चाहते हैं, सुबह दस बजे, सवा दस बजे, सवा ग्यारह बजे, सवा बारह बजे, ऐसे करके टाइम भी देता है। तो वैसे आपकी APPOINTMENT लेटर जो है वो वहाँ पे आ जाता है। अगर आप ऑनलाइन कर रहे हैं, ऑनलाइन अगर आपने फ़ाइल लगाई है तो आपको ऑनलाइन लेटर आ जाता है APPOINTMENT का कि आपको किस दिन APPOINTMENT देनी है। तो उसकी जो फ़ीस है वो आपको ऑलरेडी ऑनलाइन भरनी पड़ती है। तो फ़ीस के ऊपर मैं अगली वीडियो ज़रूर बनाऊंगा क्योंकि वीडियो लंबी चली जाती है। तो आज सिर्फ इतना कि आप APPOINTMENT कैसे ले सकते हैं। अगर किसी को समझ ना आए या कोई काम कर रहा है उसको APPOINTMENT लेनी है, मेरा नंबर ऑलवेज़ वीडियो में लिखा होता है, आप मुझे कॉल कीजिए, मैं आपको वहाँ पे समझा दूंगा कि आप कौन से ऑप्शन में जाइए, कैसे जाइए, आप APPOINTMENT ले सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट APPOINTMENT। अगर आप बाहर से करवाते हो तो सबकी रोजी रोटी है, कितना कौन लेता है I don't know, क्योंकि मेरा काम नहीं है लेना, मैं as a free of cost as a social working करता हूँ। और दूसरी बात है, अगर किसी को APPOINTMENT लेनी है, नहीं पता चल रहा है, मुझे कॉल कीजिए, मैं उसको टेलीफोनिक समझा दूंगा कि ऐसे ऐसे ऑप्शन में जाके उसकी APPOINTMENT ले लीजिए। दूसरी बात, उसकी APPOINTMENT की जो लिंक है लेने का, APPOINTMENT शेड्यूल का, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दे रहा हूँ। आप चाहो तो वहाँ से सीधा क्लिक करके उसको कॉपी करके सीधा क्लिक करके ब्राउज़र में ओपन कर सकते हैं, लेकिन आपको पर्सनल मेल से साइन अप करना पड़ेगा। और सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट कि जब आपने इन्फॉर्मेशन भरनी है तो truly surname, given name, passport number, date of birth, expiry एकदम ट्रूली भरना, उसमें कोई मिस्टेक ना हो, वरना आपको वीएसएफ ऑफिस से वापस आना पड़ेगा और दोबारा से उसके रीशेड्यूल करना पड़ेगा APPOINTMENT को, और फिर रीशेड्यूल करके आपको दोबारा फिर जाना पड़ेगा। तो आपको हरासमेंट हो सकती है, आपका टाइम ख़राब हो सकता है, आपका दिन ख़राब हो सकता है और आपको बिना मतलब की टेंशन पड़ सकती है। तो प्लीज़ इस चीज़ को आप ध्यान में रखना। नेक्स्ट वीडियो मैं आपके लिए बनाऊंगा, जल्दी अपडेट करूंगा कि biometric फ़ीस कैसे भरते हैं, किसको भरनी है, कब भरनी है, और biometric होने के बाद एम्बेसी कितने टाइम में आपकी फ़ाइल प्रोसेस में डालती है, ये सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। तो इसी के साथ आज की वीडियो मैं यहीं पे समाप्त करता हूं। किसी भी तरह की कोई इंक्वायरीज़ है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिए, अपना वैल्यूएबल एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। अगर ये वीडियो किसी को अच्छी लगे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर किसी को थोड़ी सी कमी लगे तो प्लीज़ अपना वैल्यूएबल एक्सपीरियंस नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि हम आगे अपनी वीडियो को सही और अच्छा बना सकें। ये channel free of cost advice करता है, किसी भी तरह का कोई चार्ज नहीं लिया जाता है। Thank you so much.